Vocab season one root word का तांडव एपिसोड सिक्सटीन। आज का रूट वर्ड है bio. B I O bio. Bio means life. Hindi में इसको जीवन बोलते हैं। तो डियर स्टूडेंट्स, किसी भी इंग्लिश वर्ड में B I O bio bio लग जाए तो किसी भी इंग्लिश वर्ड में आपको बायो दिख जाए तो वह शब्द जीवन से संबंधित होगा। बायो मीन्स लाइफ, जीवन। तो याद रखेंगे, किसी भी इंग्लिश शब्द में बायो दिख जाए वो शब्द जीवन से संबंधित होगा। चलिए, हमारा पहला शब्द है बायोग्राफी। बायोग्राफी में बायो दिखा मतलब ये जीवन से संबंधित है। डियर स्टूडेंट्स, बायोग्राफी दो शब्दों से मिलकर बना, bio plus graphy. Bio means जीवन, ग्राफी ग्राफ से आया, ग्राफ मीन्स लिखना। तो बायो मीन्स जीवन, ग्राफ मीन्स लिखना, जीवन लिखना अर्थात जीवन के बारे में लिखना। तो किसी भी व्यक्ति के जीवन के बारे में लिखना बायोग्राफी कहलाता है। To write about someone's life story. तो किसी के जीवन के बारे में लिखना ये बायोग्राफी कहलाता है। इसको हिंदी में हम लोग जीवनी बोलते हैं। चलिए, हमारा अगला वर्ड है ऑटोबायोग्राफी। डियर स्टूडेंट्स, ऑटोबायोग्राफी तीन चीजों से मिलकर बना, ऑटो बायो प्लस ग्राफी। इस शब्द में भी बायो है तो ये शब्द भी जीवन से संबंधित ही है, लाइफ से संबंधित है। ऑटोबायोग्राफी, याद रहे, ऑटो, ऑटो का अर्थ होता है खुद, सेल्फ। यह भी एक रूट वर्ड है, इसके बारे में हम लोग एपिसोड में सीखेंगे। तो ऑटो मीन्स खुद, बायो मीन्स जीवन, ग्राफिक ग्राफ से आया, ग्राफ मीन्स लिखना, खुद जीवन लिखना। तो याद रहे, खुद के जीवन के बारे में लिखना। ऑटो मीन्स खुद, बायो मीन्स जीवन, ग्राफ मीन्स लिखना। तो खुद के जीवन के बारे में लिखना क्या कहलाएगा? ऑटोबायोग्राफी। और life story written by self. तो याद रहे, a life story written by himself, खुद के द्वारा खुद की जीवन की कहानी लिखना क्या कहलाता है? ऑटोबायोग्राफी। इसको हम लोग हिंदी में आत्मकथा बोलते हैं। क्या बोलते हैं? आत्मकथा। चलिए, हमारा अगला वर्ड है बायोपिक। डियर स्टूडेंट्स, इसमें भी बायो लगा हुआ है, मतलब ये भी जीवन से संबंधित है। बायोपिक दो चीजों से मिलकर बना, bio plus pic. Bio means जीवन, pic, pic means picture, film. तो बायो मीन्स जीवन, पिक मीन्स पिक्चर, फिल्म, याद रखेंगे। तो ऐसी फिल्म जिसमें किसी के जीवन के बारे में, तो याद रहे, ऐ-, ऐसी फिल्म जिसमें किसी खास व्यक्ति के बारे में एक तरह से जिस फिल्म को किसी खास व्यक्ति के बारे में फिल्माया जाए, तो ऐसी फिल्म जिसमें किसी खास व्यक्ति की कहानी को बताया जाए, उसके जीवन को बताया जाए, वो बायोपिक कहलाता है। A film about a particular person, a film about a particular person. जैसे फिल्म संजू संजय दत्त की बायोपिक है, तो फिल्म संजू जब आप देखेंगे तो उसमें जो है किसी खास व्यक्ति अर्थात संजय दत्त की जीवन की कहानी है, उसकी लाइफ स्टोरी है। तो किसी भी व्यक्ति के लाइफ स्टोरी को, उसके जीवन की कहानी को फिल्म के द्वारा अगर दिखाया जाए या फिल्म उसका बनाया जाए, वो बायोपिक कहलाएगा। तो Sanju is the biopic of Sanjay Dutt. चलिए, हमारा अगला वर्ड है biology. Biology is made by two words, bio plus logy. तो बायोलॉजी में बायो है मतलब ये भी जीवन से संबंधित है। तो बायो मीन्स जीवन, लॉजी मीन्स अध्ययन करना। तो जीवन के बारे में अध्ययन करना, जिंदगी के बारे में अध्ययन करना, तो study of life is called biology. तो बायोलॉजी मीन्स क्या हो जाएगा? Study of life. चलिए, हमारा अगला वर्ड है biosphere. Dear students, biosphere is made by two words, bio plus sphere. Bio means जीवन, स्फीयर मतलब होता है सतह। तो याद रहे, धरती का ऐसा सतह जिसमें जीवन जो है अस्तित्व में है, जिसमें एक तरह से जीव है, जीवन है। तो ऐसा स्फीयर, ऐसा मंडल जिसमें जीव है, जीवन है एक तरह से, वो बायोस्फीयर कहलाता है। A surface in which life exists, तो ऐसा सतह जिसमें जीवन है उसको हम लोग हिंदी में जीव मंडल बोलते हैं। क्या बोलते हैं? जीव मंडल। बायोस्फीयर मीन्स जीव मंडल। तो I hope समझ में आया होगा कि किसी भी इंग्लिश वर्ड में बायो दिख जाए वो वर्ड जीवन से संबंधित होगा। बायोग्राफी तो जीवन के बारे में लिखना, जीवनी है ना। ऑटोबायोग्राफी तो खुद के जीवन के बारे में लिखना, नहीं। बायोपिक तो जीवन के बारे में, किसी खास व्यक्ति के जिंदगी के बारे में फिल्माया गया फिल्म, नहीं। बायोलॉजी तो जीवन के बारे में अध्ययन। बायोस्फीयर तो ऐसा स्फीयर, ऐसा सतह जिसमें जीवन जो है, है तो जी ऐसा सतह जिसमें जीवन है उसको हम लोग जीवमंडल बोलते हैं। तो I hope समझ में आया होगा। मैं एक बार फिर से कह दे रहा हूँ आप लोगों को कि प्रत्येक एपिसोड को बारी बारी से देखिए, शुरू से देखिए एपिसोड्स को, और एक एक एपिसोड को देखने के लिए अगर आप चाहते हैं कि शुरू से टोटल एपिसोड को देखें तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, वहाँ से आप खोजें और उसको देखें।